हेलो बच्चों बच्चों आज हम Lesson number 11 general conversation पढ़ेंगे। General conversation का मतलब होता है हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो बातचीत करते हैं। कॉन्वर्सेशन का मतलब होता है बातचीत। तो आइए Chapter शुरू करते हैं। बच्चों, ये है रवि और ये है मीनू। अब ये दोनों आपस में क्या बातचीत कर रहे हैं वह हम देखते हैं। रवि, गुड मॉर्निंग। रवि कह रहा है शुभ प्रभात। मीनू, गुड मॉर्निंग। इस पर मीनू कहती है शुभ प्रभात। अब रवि पूछ रहा है how are you. Ravi कह रहा है तुम कैसी हो। Meenu, I am fine. Meenu कहती है मैं ठीक हूँ। Ravi, have you done your homework. Ravi कह रहा है क्या तुमने अपना गृह कार्य कर लिया है। होमवर्क का मतलब होता है बच्चों गृह कार्य या फिर घर में दिया जाने वाला कार्य। Meenu, yes let's play some game. इस पर मीनू कहती है हाँ चलो अब हम कुछ खेलते हैं। क्योंकि बच्चों मीनू ने अपना होमवर्क टाइम से कर लिया है और क्योंकि उसने अपना होमवर्क टाइम से कर लिया है अब वह खेलना चाह रही है और वह इसलिए कह रही है कि चलो अब हम कुछ खेलते हैं। तो बच्चों होप आपको ये छोटा सा कॉन्वर्सेशन समझ में आ गया होगा। तो आइए हम एक एक्टिविटी करते हैं। बच्चों इस एक्टिविटी में अब हम एक कॉन्वर्सेशन करेंगे। इसमें मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगी और आपको इसका जवाब देना है। तो आइए शुरू करते हैं। How are you? तुम कैसे हो? बच्चों जब आपसे कोई पूछे कि तुम कैसे हो तो आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा I am fine या फिर I am good, या फिर अगर आप उदास हो तो आप कहोगे I am sad. तो आपका जवाब कुछ भी हो सकता है। ठीक है। अब next question, where do you live? आप कहाँ रहते हो? बच्चों आप कुरलकी गांव में रहते हो तो आप कहोगे I live in Kuralki. तो बच्चों होप आपको ये Lesson बहुत ही इंटरेस्टिंग लगा होगा और आपको मज़ा भी आया होगा पढ़ने में। Thank you so much.